और जहारकंद में करोणा संक्रमन का डुला आप तेजी से उपर कियोडतरब जारा है राची और जम्षेदपूर के शती दिमब दिन बिगड़ती ही जारी है 24 घंडे के बितर जहारकपंद में 1,086 लोग संक्रमित पाए गए राची में 579 और जमशेदपूर में निनार्मे करोणा संक्रमितों की पहचान की गई संक्रमित मरीजों की कुल संक्या 5882 हो गई है दूसरी तक राजभर में करोणा का टीका करन भी जा रही है आपको बता दे कि करोणा के बढ़ते मामलों को लेकर सीएम हेमन सोरे ने उचस्तर ये बैठकी जिसमें करोणा के तैयारियों पर चर्चा की गई है कि अधिर आची साया हुआ हो कि मेरा पालाड हो जाए और कोई भी दिकत नहीं हुई मैं तो चाहूंगा कि जितना भी लोगा है वे ले ले जो नहीं लिये हुए है एक तरफ बिहार सरकार लोगों से कोरोणा को लेकर एतिहाद बढ़तने की अपील कर रही है और नहीं सोशल डिस्टेंस का पालन करते नजरार है जब जन्द प्रतिनीदी कोरोणा को लेकर लापरवा बन दिख रहे हैं तो ऐसे में आम लोगों से एतिहाद बढ़तने की उमेद करना बेमानी है मदुमनी में हुई सामोहिक नरसंगार कारण मामले में अखिल भारतियक शत्य महासभा ट्रस्ट ने अपरावियों के खिलाप सक्त कारवाई की मांकी है ट्रस्ट ने स्पिर्ट ट्रायल चलाकर दोश्यों को सजा देने की मांकी है उन्हें ट्रस्ट के राज़्टियस नलक्षक विक्राम अधित्य सिंग जुदेव और जया सिंग जुदेव ने कहा कि उन्हें सीम नितिश्क को वाहाँ पर पुरा भरोसा है वे जल से जल पिरित परिवार को न्यादि लाएंगे हैं झाल जर्ट पर जुदेव और जुदेव औरस्वाद है कर दो है